बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel health food fitness and fun secrets. Viewers, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त बेकिंग की रेसिपी लेके आई हूँ। आज हम आपको सिखाएंगे कि बेसिक स्पॉन्ज केक जो है वो कैसे बनता है, बहुत ही soft and fluffy with four ingredients. Basic sponge cake जो है वो बहुत ही ज़रूरी होता है अच्छा बनना किसी भी इवेंट के लिए। अगर आप केक बनाना चाहते हो तो उसके लिए बेसिक स्पॉन्ज केक जो है वो अगर अच्छा ना बने तो आपका केक अच्छा नहीं बनता। और ये बेसिक टूल्स के साथ आप घर पर आसानी से बना सकते हैं। अगर आप शहर से दूर हैं, आप केक नहीं ला सकते शहर से, स्पेशली जो गांव में रहते हैं उनके लिए ये रेसिपी मैं लेके आई हूँ ताकि वो अपने घर में केक बनाकर अपना कोई भी स्पेशल इवेंट जो है वो सेलिब्रेट कर सकें।
ये स्पॉन्ज केक मैं आपको सिखाऊंगी without any oven, electric beater या आपको किसी भी मोल्ड या स्पेशल सांचे की ज़रूरत भी नहीं है, किसी बटर पेपर की भी ज़रूरत नहीं है। इंतहाई आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगी। घर में जो भी किचन में अवेलेबल चीज़ें होती हैं, कोई भी आपको स्पेशल मेजरमेंट कप्स की भी ज़रूरत नहीं है, मेजरिंग कप्स या स्पैचुला की। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। इससे पहले आपको मैं बता दूं कि जो कहते हैं कि हमारा केक जो है वो सॉफ्ट नहीं बनता, फ्लफ़ी नहीं होता या ज़्यादा पक जाता है, उन सब चीज़ों के आंसर्स जो हैं वो आपको मैं रेसिपी के साथ साथ जो है वो बताऊंगी। इसलिए आप कोई भी इसका स्टेप जो है वो मिस मत कीजिएगा, वीडियो एंड तक देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो लाल सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, साथ लगे बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नई नई वीडियोस, नई नई रेसिपीज़ आपको फ्री में मिलती रहें।
अगर आपको बेसिक टूल्स की वीडियो चाहिए तो आप कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा, मैं आपको वीडियो शेयर कर दूंगी बेसिक टूल्स के साथ। और कैसे हम होम मेड डाई जो हैं बेकिंग टूल्स घर पर बना सकते हैं, अगर आपको वो भी वीडियो चाहिए तो आप कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। मैं आपको सब टिप्स एंड ट्रिक्स जो हैं वो केक बनाने के सिखाऊंगी।
अब हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें अपना जो टिन है केक का मोल्ड वो रेडी करना है। अगर आपके पास कोई भी स्पेशल जो है वो टिन नहीं है, केक केक मोल्ड नहीं है, तो आप किसी भी पतीली में घर में आसानी से बना सकते हैं। आप इसकी जगह पे बर्फ़ का कोई बाउल भी ले सकते हैं जिसमें बर्फ़ जमाते हैं, वो बाउल भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इसमें आपको बटर पेपर की भी ज़रूरत नहीं है। बटर पेपर के बगैर जो है वो कैसे आप बना सकते हैं केक, वो मैं अभी आपको बताती हूँ। ये मैंने एक पतीली ली है, इसको मैं अब ग्रीस करूँगी ऑयल से। अगर आपके पास कोई ब्रश वगैरह नहीं है तो आप हाथ से भी इसको ग्रीस कर सकते हैं। मैं ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ। अगर आपके पास ऑयल नहीं है तो आप बटर या घी भी ले सकते हैं। ये मैंने ग्रीस कर लिया है पतीली को। अब मैं इसमें मैदा डाला है। थोड़ा सा आपने मैदा डालना है और इसको पतीली के पैंदे पे और सारी साइड्स पे आपने इसको लगा लेना है। इससे केक आपका जो है वो नीचे से लगेगा भी नहीं और जलेगा भी नहीं। और इस तरह आप बटर पेपर के बगैर आप अपना सांचा जो है वो घर में तैयार कर सकते हैं। अब हम इसको प्री हीट करेंगे। ये एक तरह का हमारा ओवन है। प्री हीट कर रहे हैं हम इसको, अपनी पतीली को। एक मैंने लिया है तवा, उसके ऊपर मैंने पतीली रख दिया और उसको मीडियम फ्लेम पे हमने प्री हीट होने के लिए 10 मिनट के लिए रख दिया है। अब मैंने एग लिए हैं, फोर एग्स लिए हैं, उनको मैंने सेपरेट कर लिया है। एग योक और एग वाइट को सेपरेट कर लिया है और इसको एक विस्क की मदद से विस्क करेंगे। आप इस तरह का विस्क भी ले सकते हैं और अगर आपके पास विस्क नहीं है तो फोर्क भी ले सकते हैं। फोर्क तो हर घर में अवेलेबल होता है। आपको इसको बीट करने के लिए किसी भी इलेक्ट्रिक बीटर या ब्लेंडर की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास नहीं है तो आप सिंपल विस्क या फोर्क से इसको बीट कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसकी जर्दी जो है, सफ़ेदियाँ इसकी बीट करेंगे और इसको फ्लफ़ी इसका जो है वो बनेगा फोम। हम इसकी सफ़ेदी और जर्दी को अलहदा से बीट करेंगे। आपको इससे थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग सकता है, इसलिए आपने परेशान बिल्कुल भी नहीं होना और इसको 10 मिनट के लिए इसको बीट करते जाना है। ये देखें फोम जो है वो हमारा रेडी हो गया है।
अब आपके पास दो ऑप्शंस हैं। आप चाहें तो इस सफ़ेदी वाले मिक्सचर में चीनी डालकर इसको और बीट कर लें या फिर जर्दी वाले पोर्शन में भी आप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे जर्दी को अलहदा से बीट किया है। अब हम जर्दी को सेपरेट बीट कर लेंगे। अब हम इसमें एक कप जो है वो चीनी लेंगे। ये मैंने चार एग्स लिए थे जिनकी जर्दी और सफ़ेदी सेपरेट मैंने बीट की है और मैं जर्दी में इसको बीट कर रही हूँ। आप चाहें तो सफ़ेदी में भी इसको चीनी को ऐड करके बीट कर सकते हैं। ये मैंने एक कप जो है वो चीनी ली है। आपको किसी भी मेजरिंग कप्स की ज़रूरत नहीं होती, आप कोई भी कप जो है चाय वाला वो ले सकते हैं, उससे आप मेजर कर सकते हैं मैदा, चीनी और ऑयल वगैरह। अब हम इसको अच्छे से बीट करेंगे। मैं आपको पूरा बीटिंग का जो है प्रोसीजर इसलिए नहीं दिखा रही कि इस तरह इससे वीडियो लंबी हो जाती है। अब हम इसमें वाइट एग भी डाल देंगे और इसको मज़ीद बीट कर लेंगे। ये मैंने बीट कर लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी एक कप ऑयल। आप ऑयल की जगह पे घी या बटर भी डाल सकते हैं। अब हम इसको मज़ीद बीट कर लेंगे। अब मैंने एक कप मैदा लिया है और उसमें मैंने वन टेबलस्पून बेकिंग पाउडर का डाला है। आपको बेकिंग सोडा या इनो की भी ज़रूरत नहीं होती, आप सिंपल बेकिंग पाउडर से अपना केक जो है स्पॉन्ज केक रेडी कर सकते हैं। मैंने इस मैदे को तीन से चार बार छाना है। इसमें one tablespoon baking powder add करके आप इसको जितना ज़्यादा इसको छानेंगे आपका ये उतना ही अच्छा फ्लफ़ी केक बनेगा।
अब मैं थोड़ा थोड़ा करके मैदा डालती जाऊंगी और इसको हम फोल्ड करेंगे फोल्ड एंड कट मेथड से। आपने एक साइड पे इसको फोल्ड करना है। आप कोई भी स्पैचुला ले लीजिए, अगर आपके पास स्पेशल केक का स्पैचुला नहीं है तो आप कोई भी वुड का ले सकते हैं जो आपके किचन में अवेलेबल हो, या आप सिंपल स्पून भी ले सकते हैं। ये देखें, आपने जिस साइड पे स्टार्ट किया है, अगर आप राइट साइड पे फोल्ड करना स्टार्ट किया है तो राइट साइड पे कीजिए फुल प्रोसीजर, और अगर आप लेफ़्ट साइड पे कर रहे हैं तो फुल लेफ़्ट साइड पे कीजिए। ये फोल्ड एंड कट मेथड कहलाता है। अब हम इस तरह सारा मैदा थोड़ा थोड़ा डाल के इसको फोल्ड करते जाएंगे और अपना बैटर तैयार कर लेंगे। ये हमारा बैटर रेडी हो गया है। अगर आपका मैदा अच्छे से मिक्स हो जाए तो आपने मज़ीद इसको मिक्स नहीं करना, इससे फिर केक में क्रैक्स पड़ जाते हैं। अब इस स्टेप पे हम डालेंगे वनीला एसेंस या फिर विनीगर, वाइट विनीगर डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे वाइट विनीगर डाल रही हूँ, ये एग की स्मेल को ख़त्म करने के लिए होता है। इसकी जगह पे आप वनीला एसेंस भी डाल सकते हैं। मैं आपको वो टिप्स बता रही हूँ जो कि चीज़ें, जिन चीज़ों के साथ आप घर पर इजीली बना सकते हैं। अब हम इस बैटर को इस पतीली में डाल देंगे जो कि मैंने प्री हीट कर ली है। आप टच करके देख सकते हैं कि ये हीट हो चुकी है। अब हम इसमें सारा बैटर जो बनाया है वो डाल देंगे। ये मैंने सारा बैटर इसमें डाल दिया है। अब हम इसको पतीली को थोड़ा सा टैप करेंगे ताकि इसमें बबल्स ना बने।
मैंने आपको इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि मैं एक हाथ से वीडियो बना रही हूँ। अब हम इसके ढक्कन पे कोई भी कपड़ा वगैरह लगाकर इसको अच्छे से कवर कर देंगे। आपने कोई भी कपड़ा वगैरह इसलिए रखना है ताकि स्टीम जो है वो केक पे गिरे नहीं, वो केक जो है वो मॉइस्ट ना हो जाए। ये देखें, ये मैं आपको हीट दिखा रही हूँ, फ्लेम आपने कितना रखना है, जस्ट लाइक that. अब हम इसको 45 मिनट्स के लिए इसको बेक करेंगे लो फ्लेम पे। अब मैंने 45 मिनट्स के बाद इसको देखा है। अब हम इसको चेक करेंगे किसी भी स्टिक से, टूथपिक से, या आप नाइफ़ की मदद से भी इसको चेक कर सकते हैं। अगर आपकी स्टिक क्लियर आती है, it's mean आपका केक जो है वो बेक हो चुका है। कोई भी बैटर आपकी स्टिक के साथ नहीं लगा हुआ। ये देखें कितना मज़ेदार हमारा जो है केक पतीली में रेडी हो गया है। अब हम नाइफ़ की मदद से साइड से डिटैच कर लेंगे। आप चाहें तो नाइफ़ से भी इसको चेक कर सकते हैं कि आपका केक रेडी हुआ है या नहीं। ये देखें नाइफ़ भी क्लियर है। अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा जब हो जाएगा फिर हम इसको डीमोल्ड करेंगे। जी वीवर्स, ये मैंने डीमोल्ड कर लिया है। बहुत ही फ्लफ़ी और मज़ेदार हमारा स्पॉन्ज केक रेडी हो चुका है। अब हम जो नीचे इसके थोड़ा सा मैदा लगा होगा वो हम इसको सेपरेट कर देंगे। जी वीवर्स, बहुत ही मज़ेदार फ्लफ़ी केक जो है, स्पॉन्ज केक, जो कि किसी भी इवेंट के लिए केक बनाने के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि आपका केक बहुत अच्छा बने, उसके लिए स्पॉन्ज केक का अच्छा बनना बहुत ज़रूरी है। ये बेसिक स्टेप होता है किसी भी केक को बनाने के लिए। ये देखें अंदर से कितना सॉफ्ट और फ्लफ़ी है। अगर आप चाहते हो कि आप pineapple cake, chocolate cake, dalgona cake, कोई भी केक बनाना चाहते हो तो आप स्पॉन्ज केक बनाइए और उसको डेकोरेट कर लीजिए। आपको पाइनएप्पल के, चॉकलेट केक की वीडियोस भी हमारे चैनल पर मिल जाएंगी।
इसको डेकोरेट करने के लिए आपने इसको सेपरेट दरमियान से सेंटर से कट करना होता है। जी वीवर्स, उम्मीद है आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये अच्छी लगी है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा कि आपसे ये कैसी बनी। और अगर आपको कोई भी फरमाइश करनी हो तो आप कमेंट्स में हमें बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।